नमस्कार, जय हिंद। छत्रपति संभाजी महाराज के एक बहुत बहादुरी के जीवन के अंत के बाद, उनकी इतनी शौर्यवान मृत्यु के बाद पूरे मराठा साम्राज्य में एक ही बात चल रही थी, संभाजी की मृत्यु का बदला लेना और औरंगजेब मुगल सल्तनत के खिलाफ मराठा साम्राज्य को एकजुट करना। वो सभी लोग जो संभाजी के खिलाफ किसी न किसी तरह से असंतोष रखते थे, उनकी मृत्यु के बाद वो सभी लोग भी संभाजी के आगे नतमस्तक हो गए। जिस प्रकार से संभाजी ने औरंगजेब और उसके जुल्मों का सामना किया, जिस प्रकार संभाजी ने एक महान हिंदू धर्म के सम्मान के लिए अपने प्राण त्याग दिए, जिस प्रकार संभाजी और कवि कलश ने मराठा साम्राज्य के भगवे को झुकने नहीं दिया, ये बातें सभी के लिए प्रेरणादायी बन गई। और सबसे बड़ी प्रेरणा बनी संभाजी के सौतेले भाई राजा राम के लिए। ये वही राजा राम थे जिन्होंने, जिनको सबसे पहले शिवाजी के बाद छत्रपति बनाया गया था, मगर संभाजी छत्रपति बने। तो इनके संबंध आपस में इतिहासकारों के अनुसार कुछ अच्छे नहीं थे, क्योंकि दोनों सौतेले भाई थे। मगर संभाजी की मृत्यु के बाद राजा राम आजीवन संभाजी के पद चिन्हों पर चलते रहे। तो इस लेक्चर में हम बात करेंगे शिवाजी के दूसरे पुत्र और उत्तराधिकारी राजा राम के बारे में। राजा राम का जन्म 14 फरवरी 1670 को रायगढ़ के किले में हुआ। पिता का नाम सबको पता है, उनकी माता का नाम सोयराबाई है ना। सोयराबाई शिवाजी की दूसरी पत्नी का नाम था, उनसे उत्पन्न थे राजा राम। और राजा राम 11 मार्च सोलह सौ उन्नबे, 11 मार्च ठीक 1689 को छत्रपति बने, जब संभाजी का देहांत हो गया तब। और वो रहे 3 मार्च 1700 तक, थर्ड ऑफ मार्च 1700। यानी इन्होंने थोड़े समय के लिए ही शासन किया। इनकी मृत्यु फिर सिंहगढ़ के किले में ही होती है। और राजा राम की कहानी क्या रही है, चलिए इस पर थोड़ा सा और डिटेल में हम लोग चर्चा करते हैं।
राजाराम जब शासक बने उस समय पर मराठा साम्राज्य बड़े संकटों में था। अब मैंने यह एक पॉइंट लिखा है कि संभाजी की मृत्यु के बाद राजाराम पुनः राजगद्दी पर बैठे, ठीक है ना, ये पॉइंट आपको समझ में आ रहा होगा। पुनः राजगद्दी पर बैठे, पुनः का मतलब हुआ फिर से, तो क्या इसका मतलब पहले बैठे थे? जी हाँ, पहले भी बैठे थे। कब बैठे थे, स्टोरी सुनिएगा। जब राजाराम, जब shivajimaharaj का देहांत होता है तो 3 अप्रैल 1680 को जब shivajimaharaj का देहांत हुआ तो 1681 में संभाजी महाराज मराठा साम्राज्य के दूसरे छत्रपति बने। उस समय राजाराम, आपको पता है कि लगभग 11 साल के एक बालक मात्र थे। मगर राजाराम की माता जो थी सोयराबाई, उन्होंने थोड़े समय के लिए राजाराम को छत्रपति बनाने की कोशिश की और सोयराबाई के प्रयासों से राजाराम, शिवाजी के कई सारे सामंत जो थे वो इनके पक्ष में भी थे, मगर बाद में संभाजी की योग्यता को ध्यान में रखते हुए उनको छत्रपति बना दिया गया। उन्होंने खुद को फिर अपना राज्याभिषेक कराया, तो ये गद्दी से हट गए क्योंकि उस समय सिर्फ 11 साल के थे। मगर इतिहास ने आ, मौका दिया इनको, जब संभाजी को पकड़ा गया, उनकी हत्या कर दी, तो राजाराम दोबारा क्या बन गए, एक छत्रपति बन गए। जब 11 मार्च 1689 के दिन जब मतलब संभाजी महाराज का देहांत हो गया तो राजाराम प्रथम को फिर से उनका राज्याभिषेक किया गया और संभाजी उस समय पर संभाजी के पुत्र थे sahuji और संभाजी की पत्नी येसुबाई। राजाराम नहीं चाहते थे कि संभाजी के बाद वो छत्रपति बने, वो चाहते थे कि संभाजी के पुत्र sahuji को गद्दी पर बैठाया जाए। मगर येसुबाई बहुत ही समझदार महिला थी, उन्होंने कहा कि अभी मुगलों को ये मैसेज देने की ज़रूरत है कि मराठा साम्राज्य कमज़ोर नहीं हुआ है, उसकी बागडोर एक मजबूत व्यक्ति के हाथ में है। और उन्होंने ही राजाराम को मनाया कि आप छत्रपति बनना स्वीकार करें। अपनी भाभी के कहने पर, सामंतों के कहने पर, अधिकारियों के कहने पर राजाराम छत्रपति बने। मगर उन्होंने घोषणा की थी कि मैं सिर्फ sahuji का संरक्षक के तौर पर हूं, ये गद्दी के असली वारिस sahuji ही हैं। sahuji जो कि संभाजी के पुत्र थे। ठीक, अब बन गए। बनने के बाद में क्या हुआ कि मुगलों के आक्रमण बढ़ने लगे, खासतौर पे कब? जब संभाजी की मृत्यु के बाद औरंगजेब ने सोचा कि अब मराठा साम्राज्य को समाप्त किया जाना चाहिए, तो राजा राम के खिलाफ उन्होंने कई सारे अभियान प्रारंभ किए। यहाँ एक बात इंपॉर्टेंट है कि जब राजा राम छत्रपति बने तो उन्होंने मराठा साम्राज्य के प्रशासन में थोड़ा हेरफेर किया, और हेरफेर ये किया, बदलाव ये किया कि अष्ट प्रधान में उन्होंने एक और पद जोड़ा, उसका नाम था पंत प्रतिनिधि। कौन सा नाम है? पंत प्रतिनिधि। तो राजा राम ने अष्ट प्रधान में एक नाइन्थ नंबर का मिनिस्टर जोड़ा, पंत प्रतिनिधि, जो पंत प्रतिनिधि पेशवा के बाद दूसरे नंबर का प्रमुख शक्तिशाली पद बन गया। और ये पंत प्रतिनिधि बाद में लगातार मराठा और पूरे साम्राज्य में बना रहा। ठीक, हुआ क्या कि औरंगजेब ने 1689 में 25 मार्च 1689 को इन्होंने आक्रमण किया, औरंगजेब ने आक्रमण किया और संभाजी की जो पत्नी थी येसुबाई और उनके पुत्र थे sahuji, इनको उसने गिरफ्तार करके बंदी बना लिया और मुगलों की कैद में डाल दिया। किसने? औरंगजेब ने। ठीक है, 25 मार्च 1689 को औरंगजेब का आक्रमण हुआ और उन्होंने येसुबाई और sahuji को बंदी बना लिया। sahuji को बंदी बनाने की कहानी याद रखना, क्योंकि 1707 में यही sahuji फिर से छूट कराएंगे। तो 1689 में sahuji को बंदी बनाया, किसने बनाया? मुगलों ने बनाया। उनके साथ में उनकी माता येसुबाई को भी बंदी बना लिया। राजा राम ने को रायगढ़ छोड़ना पड़ा। राजा राम ने क्या किया? रायगढ़ को छोड़ दिया और जिंजी में शरण ले ली। जिंजी कर्नाटक में है, जिसको शिवाजी ने दक्षिण भारत की अपनी राजधानी बनाई थी अपने दक्षिण अभियान में कर्नाटक की। तो राजा राम जो है वो भागे यहाँ से और उन्होंने जिंदी में, जिंजी में आ, अपने आ, शरण लेकर के उस किले को अपना आ, अपना प्रशासनिक राजधानी बना लिया। ठीक है, मराठा सेना मुगलों के बीच में काफ़ी लंबे युद्ध चले। शुरुआत में तो ये लगा था कि राजा राम बच नहीं पाएंगे, मगर एक सैनिकों की मदद से कावलिया घाट होते हुए वो जिंजी के किलों से पहुंचे और वहां पर जिंजी का किला आज की तारीख में तमिलनाडु राज्य में आता है, उस समय कर्नाटक राज्य का पार्ट हुआ करता था, मतलब शिवाजी के समय पर। फिर वहां से प्रतापगढ़ गए, प्रतापगढ़ से विशालगढ़ गए और विशालगढ़ के किलों जो आज की तारीख में कर्नाटक में आता है। उस समय में कन्नड़ में एक बहुत ही प्रसिद्ध महिला थी। जब राजा राम ने उनसे मदद मांगी तो मुगलों के खिलाफ उन्होंने मदद दी। अब आपको बताना है कि उस महिला रानी का नाम क्या है। कन्नड़ रानी थी जिन्होंने राजा राम को अपने यहाँ शरण दी और उन्होंने इसलिए शरण दी क्योंकि वो शिवाजी के हिंदवी स्वराज को अपना समर्थन देती थी और शिवाजी की भी उन्होंने कई दफ़ा मदद की थी। उसका नाम था केलादी चिनम्मा। याद रखिएगा, केलादी चिनम्मा। तो केलादी चिनम्मा एक कन्नड़ रानी थी, छोटे से क्षेत्र पे ताकतवर थी। उन्होंने राजा राम की मदद की, राजा राम मुगलों से बच पाए और वो पहली भारतीय महिला शासक भी थी, शासिका थी रानी केलादी चिन्नम्मा, जिसके साथ मुगलों ने एक शांति संधि कर रखी थी। ठीक है, ये पॉइंट भी आप लोग दिमाग में रखिएगा। अब हुआ ये कि राजाराम जो थे उन्होंने अपनी किसी तरह से प्रशासन को बचाए रखा और कई सारे मराठा क्षेत्रों पर वो शासन करने लगे। जब राजाराम अपना कैंपेनिंग कर रहे थे तो जिंजी से वो वापस आए और जिंजी पर भी क्योंकि मुगलों ने आधिपत्य किया तो उन्होंने सतारा को राजधानी बनाई। याद रखना, सतारा, सतारा महाराष्ट्र के दक्षिण में आता है। और एक अच्छा अभियान चला रहे थे राजाराम। आ, कई सारे आ, जो उनके अपने सहयोगी थे उन्होंने भी एक कैंपेनिंग की मुगलों के खिलाफ, जिसमें रामचंद्र पंत, प्रहलाद नीरज, पारसराय त्र्यंबक, शंकर जी नारायण जैसे कई लोग थे जिन्होंने औरंगजेब को महाराष्ट्र मराठा साम्राज्य को ख़त्म करने के सपने को उन्होंने विफल कर दिया। अपने सतारा से सतारा पर जब मुगलों ने आधिपत्य करने की कोशिश की तो वहाँ पर पब्लिक का बहुत बड़ा रिवॉल्ट हुआ, जन विद्रोह का उनको सामना करना पड़ा और सतारा जीतने का सपना भी औरंगजेब ने छोड़ दिया। जब सब कुछ अच्छा चल रहा था, स्वतंत्रता की ज्वाला महाराष्ट्र के घर घर में पहुंची थी, उसी समय पर जो है एक तीन मार्च सत्रह सौ को, थर्ड ऑफ मार्च सेवनटीन हंड्रेड को राजाराम को फेफड़ों में कुछ बीमारी हो गई थी, जिसकी वजह से मात्र तीस वर्ष की उम्र में उनका सिंहगढ़ के किले में, सिंहगढ़ का किला जो पुणे के पास में है, जो वही किला जहाँ पर जो महाराज shivajimaharaj के राज्य का हिस्सा था, वहाँ पर उनका देहांत हो गया। और एक बात यहाँ ध्यान रखना, राजाराम ने कई विवाह किए थे, मगर उनकी एक पत्नी ऐसी थी जो राजाराम के साथ सती हुई थी। ठीक है ना, ये बहुत बेसिक से प्रश्न है बच्चा, पीएससी यूपीएससी के लिए यहाँ से ये फैक्ट्स, ये इंफॉर्मेशन आप लोगों को पता होना चाहिए। राजाराम एकमात्र ऐसे छत्रपति थे जिनके देहांत पर उनकी एक पत्नी भी सती हुई थी। उस पत्नी का नाम था जानकी बाई। जानकी बाई सती हुई और उनकी दूसरी पत्नी ताराबाई, उन्होंने सत्ता अपने हाथ में ली और उन्होंने अपने पुत्र शिवाजी सेकंड को राजाराम के बाद गद्दी पर बैठाया। ठीक, अब हुआ ये कि शिवाजी सेकंड क्योंकि अल्पायु के, अल्पायु में थे, बहुत बच्चे थे, तो ताराबाई ही सारा शासन प्रशासन संभालती थी और उस समय उनका विरोध करने वाला कोई था नहीं, क्योंकि औरंगजेब जो है उसकी कैद में येसुबाई भी थी और उनके बेटे sahuji भी थे। यानी sahuji संभाजी महाराज के पुत्र मुगलों की कैद में है और राजाराम और ताराबाई के पुत्र शिवाजी सेकंड छत्रपति बन गए, क्योंकि और कोई विकल्प महाराष्ट्र के पास था नहीं। औरंगजेब कुछ खास कर नहीं पाया और सत्रह सौ में जब इनकी मृत्यु हो गई तो औरंगजेब अपने आप में बूढ़ा भी हो चला था और कई सारे दक्कन के कैंपेन में लगा था।
तो चार साल का पुत्र जब शिवाजी सेकंड गद्दी पर बैठा तो ताराबाई का एक टाइम पीरियड याद रखना, 1700 से 1707 तक ताराबाई के संरक्षण का काल था। इस समय पर मराठा साम्राज्य तेजी से फैला, यानी ताराबाई ने बहुत अच्छे से मराठा साम्राज्य का शासन संचालन किया, कई सारे कैंपेन किए और योग्य महिला के नेतृत्व में, महान नेतृत्व में मुगलों के विरुद्ध युद्ध के अभियान लगातार चल रहे थे। मराठों की शक्ति बढ़ रही थी, मुगलों की शक्ति कमजोर हो रही थी और 1707 में जब औरंगजेब का देहांत हो गया, 1707 में जब औरंगजेब का देहांत हो गया तो उसका पुत्र आया, हमने पढ़ा था मुगल शासकों में, बहादुर शाह प्रथम। उसने सोचा कि किस तरह से मराठा साम्राज्य जो बढ़ रहा है उसको तोड़ा जाए, तो उसने 1707 में sahuji को रिहा कर दिया। ठीक है, 1707 में उसके पुत्र ने sahuji को जुल्फिकार खान के कहने पर sahuji को आज़ाद कर दिया। अब ये जो sahuji महाराज थे ये पहुंचे कहाँ? अच्छा, sahuji को छोड़ा था, उनकी माता येसुबाई को नहीं, sahuji को छोड़ा गया और sahuji को ये कहा गया कि यदि आप अपना अधिकार लेने में कामयाब हो जाते हैं तो हम आपको छत्रपति मानेंगे। sahuji गए, sahuji पहुंचे महाराष्ट्र में अपनी रिश्ते में अपनी चाची के पास, ताराबाई के पास। ताराबाई से कहा कि आप मुझे मेरा राज्य दे दीजिए, क्योंकि वास्तव में संभाजी के बाद sahuji उत्तराधिकारी थे, मगर राजाराम तो संरक्षक की भूमिका में थे, उन्होंने खुद कहा था। sahuji को ताराबाई ने राज्य देने से मना कर दिया। sahuji ने फिर, अच्छा, sahuji के साथ में कई मराठा सामंत, कई सारे अधिकारी उनके फेवर में थे, वो मानते थे कि sahuji ही इस गद्दी के वास्तविक उत्तराधिकारी हैं, मगर ताराबाई के मन में थोड़ा संदेह था sahuji को लेकर। उन्हें लगता था कि ये मुगलों की एक चाल है मराठा साम्राज्य को कमजोर करने की, और उन्होंने ये भी लगता था कि sahuji शायद अच्छे छत्रपति नहीं बन पाएंगे। इन सब सरकमस्टेंसेस में, इन सब परिस्थितियों में ताराबाई और sahuji के बीच में विवाद होने लगे। sahuji ने अपनी कैंपेनिंग शुरू की, ताराबाई ने अपनी सेना मजबूत की, मगर एक व्यक्ति था जिसका नाम था बालाजी विश्वनाथ। बड़ा योग्य व्यक्ति था, बड़ा अच्छा व्यक्ति था, मराठा सरदार थे। उन्होंने sahuji का साथ दिया।
और फिर इतिहास में महाराष्ट्र में एक युद्ध हुआ जिसे इतिहास में कहते हैं खेड़ा का युद्ध। याद रखना बच्चा, खेड़ा का युद्ध 12 अक्टूबर सन 1707। खेड़ा का युद्ध इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि ये मराठा साम्राज्य, अभी तक तो सारे मराठे मुगलों के खिलाफ लड़ते थे, मगर अब मराठे मराठे आपस में लड़ रहे थे। एक तरफ है sahuji जो कि अपना हक मांगने आए थे, एक तरफ थी ताराबाई जो कि उनकी चाची लगती रिश्ते में। दोनों के बीच में युद्ध हुआ और बालाजी विश्वनाथ ने sahuji की मदद की अपनी सेना के साथ। इस खेड़ा के युद्ध में ताराबाई की सेना हार गई, sahuji जीत गए। ताराबाई ने अपनी सेना की मदद से बाहर निकली वहां से और पहुंच गई सतारा। सतारा जब चली गई तो सतारा जा करके उन्होंने उस क्षेत्र को अपने अधीन कर लिया और बाद में sahuji और इनके बीच में एक समझौता होता है, sahuji और उनके बीच में एक समझौता होता है जिसे हम वारना समझौते में पूरा मराठा साम्राज्य दो भागों में बढ़ गया, उत्तरी महाराष्ट्र, उत्तरी मराठा और दक्षिणी मराठा। sahuji सन 1708 में अपना राज्याभिषेक कराते हैं और सतारा को अपनी राजधानी बनाते हैं। sahuji की राजधानी क्या थी? सतारा। और ताराबाई की राजधानी थी क्या? वो है कोल्हापुर। ठीक है, अब क्या होता है, 1731 में एक संधि होती है, इसे हम वारना की संधि कहते हैं, और ये पेशवा बाजीराव प्रथम के समय पर होती है। वारना की संधि में क्या हुआ कि sahuji के अधीन पूरा उत्तरी महाराष्ट्र रहा और मुगल ने भी sahuji को ही छत्रपति माना और उनकी राजधानी थी सतारा, और दक्षिणी राज्य शिवाजी सेकंड के नियंत्रण में दे दिया, जिसकी राजधानी बनी क्या? कोल्हापुर। तो ताराबाई कोल्हापुर में रही काफी लंबे अरसे तक। ठीक, अब sahuji के समय पर क्या हुआ, तो sahuji के समय पर ना मराठा साम्राज्य बहुत आगे बढ़ा, क्योंकि sahuji के अधीन बहुत सारे पेशवा थे जिन्होंने कई सारे अभियान किए, चाहे वो बालाजी विश्वनाथ हो। बालाजी विश्वनाथ के बारे में हम अभी पढ़ेंगे। तो sahuji का पूरा टाइम पीरियड में वो छत्रपति रहे, मगर जो कुछ काम किया वो पेशवाओं ने किया। तो पेशवाओं की कहानी अभी हम अगले लेक्चर में पढ़ने वाले हैं। तो sahuji का टाइम पीरियड रहा 1750 तक, फिर 49 तक, फिर राजाराम सेकंड आ गए 1749 में। राजाराम सेकंड ताराबाई के कहने पर इनको छत्रपति बनाया था। फिर 1750 में एक संधि होती है, संगोली की संधि। संगोली की संधि के समय पर मराठा पेशवा थे हमारे नाना साहब, और संगोली की संधि में ये हुआ बालाजी बाजीराव और राजाराम सेकंड के बीच में संधि हुई, और इसमें ये हुआ कि पूरा मराठा संघ जो है उसका वास्तविक नेता पेशवा बन गया, छत्रपति सिर्फ नाम मात्र के रहेंगे, वो भी शिवाजी के उत्तराधिकारी के तौर पर। ठीक है, मतलब उनके वंश के हैं इसलिए उनको सम्मान दिया गया। मगर संगोली की संधि याद रखिएगा, ये बालाजी बाजीराव और राजाराम के बीच में, और यहाँ से मराठा पेशवा जो है वो मराठा साम्राज्य का सर्वे सर्वा बन जाता है। तो ये छोटी सी कहानी राजाराम और छत्रपतियों की।
अब इसके बाद में हमारा जो नेक्स्ट क्लास है उसमें हम पूरे मराठा पेशवाओं के बारे में पढ़ेंगे, किस तरह से मराठा पेशवाओं ने मराठा साम्राज्य को जोड़ करके रखा और क्या कारण रहे कि इन मराठा पेशवाओं के आपसी रंजिश के कारण ही, मराठाओं के कारण ही फिर मराठा साम्राज्य टूट भी गया। तो अब हम उस दौर में पहुंच रहे हैं हमारे क्लासेस के आधुनिक भारत के, जिस जिन लेक्चर्स में हम ये भी पढ़ने वाले हैं कि कैसे अंग्रेज भारत को कैप्चर करते चले गए। ठीक है, और शुरुआत हम इन्हीं चीज़ों से करेंगे। तो गाइस, जो लोग हमसे ऑफलाइन तैयारी करना चाहते हैं, बहुत बहुत ही मिनिमम फीस में हम लोग प्रीलिम्स के लिए ऑफलाइन बैच स्टार्ट कर रहे हैं दिसंबर से, तो आप लोगों को अगर लगता है तो ज्वाइन करिए। साथ ही साथ हमारी नई वेबसाइट आ रही है जहां आपको बहुत सारा स्टडी मटेरियल मिलेगा, टेस्ट मिलेंगे, टेस्ट सीरीज वहां पर आपको अवेलेबल हो जाएगी। हमारा एक स्टडी प्लेटफॉर्म है, लर्निंग प्लेटफॉर्म है, जिस पर हम काफ़ी कुछ नई चीज़ें बच्चों के लिए लेकर के आ रहे हैं, तो आप हमारे साथ बने रहिए। कई सारे नए जो है डिजिटल आप लोगों के लिए प्रोग्राम्स हम लोग लॉन्च कर रहे हैं भाई। तो जो बच्चा पीएससी के लेकर के बहुत संजीदा है, जो गवर्नमेंट कंपटीशन को लेकर के बहुत संजीदा है, बैंकिंग, एसएससी, इन सब के लिए, तो आप हमारे साथ जुड़े रहें। काफ़ी चीज़ें आप लोगों के लिए हम लोग अब अवेलेबल कराने वाले हैं। तो guys thank you so much, जुड़े रहिए हमारे साथ। जय हिंद।